Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, मैं आज आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आई हूँ और आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है कि ये दिवाली आपके लिए क्या आ रहा है। और यहाँ पर आपके लिए मैंने तीन ऑप्शन रखे हैं, option number one, option number two and option number three. यहाँ ऑप्शन नंबर वन में ट्रिपल वन है, ऑप्शन नंबर टू में ट्रिपल टू है, ऑप्शन नंबर थ्री में ट्रिपल थ्री है। ये एंजल्स नंबर हैं और हो सकता है जो भी ये वीडियो देख रहे हैं उनको एंजल्स नंबर दिखाई देते हों। और ये जो है एंजल्स नंबर है, ये नंबर यदि आपको रेंडमली यदि दिखाई देते हैं तो इसका मतलब ये है कि एंजल्स आपके आसपास हैं। एंजल आपको इंडिकेशन देते हैं कि एंजल जो है वो आपके आसपास ही मौजूद हैं। तो यहाँ पर आपके लिए तीन ऑप्शन हैं, तीनों में से जो भी आपको ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं नंबर्स वो आप ले सकते हैं ऑप्शन। पहला ऑप्शन जिन्होंने लिया है, देखते हैं कि उनके लिए ये दिवाली क्या लेकर आ रही है। तो जिन्होंने भी option number one triple one choose किया है, देखते हैं कि ये दिवाली उनके लिए क्या है। तो यहाँ पर मैंने आपके लिए पहले से ही कार्ड निकाल के रखे हैं। किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, फाइव ऑफ कप्स का है, जस्टिस है, पेज ऑफ कप्स है, फोर ऑफ वॉन्ड्स है एंड द हाई प्रीस्टेस। तो जिन्होंने भी पाइल नंबर वन चूज़ की है, यहाँ पर आप या आपके पार्टनर कैंसर हो सकते हैं या लिब्रा हो सकते हैं। और फायर साइन भी यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं, एरीज, लियो एंड सेजिटेरियस, जिन्होंने भी ये पाइल चूज़ की है। और यहाँ पर मुझे यही दिख रहा है कि आपके लिए बहुत कुछ अच्छा आने वाला है इस दिवाली पे। हो सकता है कि जिन लोगों ने भी ये पाइल चूज़ की है वो हो सकता है कि बहुत ज़्यादा टेंशन में रहते हों, बहुत ज़्यादा पास्ट को लेकर परेशान रहते हों, जो कुछ भी पास्ट में उनके एक्सपीरियंस रहे हों वो उनको बार-बार याद आते हों, बार-बार ये पिछली अपनी लाइफ में जाते हैं, नेगेटिविटी क्रिएट करते हैं पिछली लाइफ से। और जिसके कारण क्या होता है, जब हम पिछली लाइफ में प्रेजेंट में नहीं रहते और पिछली लाइफ में जाते हैं या फ्यूचर के बारे में सोचते हैं तो हम अपना प्रेजेंट ख़राब करते हैं। तो हमको प्रेजेंट में रहना है। और यहाँ पर बाबा का जो आज कार्ड आया था वो भी बहुत ही पॉजिटिव ओमेन ऑफ Today's reading, live in the past, tomorrow is a myth, it's always today. आज जब मैं रीडिंग करने बैठती हूँ तो मैं पहले बाबा का एक कार्ड निकालती हूँ शफल करके, और जो भी कार्ड फॉल होता है उसको यहाँ पर मैं रखती हूँ। तो बाबा का भी यही कहना है कि live in the past, tomorrow is a myth, it's a, sorry मैं गलत बोल गई हूँ, लिव इन द प्रेजेंट और tomorrow is a myth and it's always today. तो हमें प्रेजेंट में रहना चाहिए, पास्ट के बारे में नहीं सोचना चाहिए, पास्ट की मेमोरीज़ को नहीं याद करना चाहिए, जो हो चुका अब हम उसको नहीं बदल सकते हैं। तो ये Diwali जो है आप लोगों के लिए बहुत ही, हो सकता है कि यहाँ पर जिन्होंने भी ये पाइल चूज़ की हो वो सिंगल हो, या कुछ लोग यहाँ पर मुझे मैरिड भी दिख रहे हैं, कुछ सिंगल भी दिख रहे हैं, और हो सकता है उनके लिए बहुत कुछ अच्छा आने वाला है। सेलिब्रेशन का कार्ड है, हो सकता है कि आ, कुछ लोगों की यहाँ पर इंगेजमेंट होने वाली हो, हो सकता है अगर कोई रिलेशनशिप में है तो हो सकता है उनका कमिटमेंट होने वाला हो इस Diwali पे। और यहाँ पर ये कार्ड जो है वो यही बता रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं, ये सक्सेस का भी कार्ड है। अगर कई कुछ लोग करियर को लेकर लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो हो सकता है उनके लिए कोई नया ऑफ़र आने वाला हो और उनकी लाइफ में करियर जॉब से रिलेटेड कोई स्टेबिलिटी आने वाली हो। अगर कोई रिलेशनशिप में है तो उनको भी कमिटमेंट, परमानेंट कमिटमेंट मिलना, मिलने वाला है, मीन्स उनके कनेक्शन में, उनके रिलेशनशिप में स्टेबिलिटी आने वाली है। और जो भी आपके पार्टनर होंगे, किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, मीन्स वो बहुत ही हार्ड वर्किंग होंगे, बहुत ही डेडिकेटेड होंगे, बहुत ही लॉयल होंगे एंड बहुत ज़्यादा लेबोरियस होंगे। और यहाँ पर जस्टिस का कार्ड आया है, तो जस्टिस का कार्ड मुझे यही बता रहा है कि जिनके साथ कनेक्शन को लेकर, रिलेशनशिप को लेकर जस्टिस नहीं हुआ है तो हो सकता है उनको जस्टिस मिलने वाला हो। और हो सकता है इक्वल गिव एंड टेक ना हो, जिसके कारण से हो सकता है कनेक्शन में, रिलेशनशिप में ब्रेकअप हो गया हो। तो जस्टिस का कार्ड यही बताता है कि आपने जो भी दिया है वो आपको रिटर्न में मिलने वाला है। और यदि आप किसी जॉब से में, में हैं और जॉब, जॉब में यदि आपने बहुत हंड्रेड परसेंट अपना दिया है तो आपको उसका रिवार्ड मिलने वाला है, आपको कुछ अवार्ड मिलने वाला है, या आपको हो सकता है प्रमोशन मिले। और पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, means you have a lot of potential to create whatever you want, means आपके अंदर वो सारी पोटेंशियल है, अगर आप चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं। और यहाँ पर जो जॉब बिजनेस से रिलेटेड, अ, जो लोग भी परेशान हैं, हो सकता है उनकी लाइफ में एक नई बिगनिंग होने वाली हो, उनको कुछ जॉब से, उनको कुछ करियर से रिलेटेड कोई गुड न्यूज़ आने वाली हो और उनका हो सकता है कोई नया बिजनेस इंटर स्टार्ट होने वाला हो और ये बिजनेस जो है वो क्रिएटिव फील्ड से हो सकता है। और द हाई प्रिस्टेस का कार्ड है जो कि ये बताता है कि आपको अपनी इनर वॉइस को सुनना है, आपको अपनी इंट्यूशन की बात सुनना है और अपने इंट्यूशन के, अपने इंट्यूशन को लेकर, इंट्यूशन की सुनकर आगे बढ़ना है। तो ये थी रीडिंग। और यहाँ पर अगर ओवर, ओवरऑल देखा जा, देखा जाए तो यहाँ पर ये Diwali जो है आपके लिए बहुत ही, मुझे लग रहा है बहुत ही बढ़िया आने वाली है, बहुत ही गुड ओमेन दिखाई दे रहे हैं इस Diwali पे। जो लोग कनेक्शन में हैं उनका कमिटमेंट होने वाला है और जो लोग हो सकता है मैरिड हों, जिनका कुछ, जिनको कुछ डाइवोर्स से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, हो सकता है उनका कुछ डिसीजन होने वाला हो, उनको जस्टिस मिलने वाला हो, हो सकता है किसी का रिकन्सिलेशन होने वाला है, ये भी हो सकता है यहाँ पर। तो ये Diwali जो है वो बहुत ही, जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ की है उनको लिए, उनके लिए बहुत ही अच्छी है। उनके सारे जो काम हैं, बिगड़े हुए काम हैं, वो बनने वाले हैं इस Diwali. और यहाँ पर मूनोलॉजी कार्ड, ओरेकल कार्ड से मैंने दो कार्ड्स निकाले थे। You and your loved ones are safe, new moon in Cancer. तो मैंने आपको बोला था द हाई प्रिस्टेस, तो ये हाई प्रिस्टेस जिन्होंने भी ये कार्ड पाइल चूज़ की है वो आप या आपके पार्टनर कैंसर हो सकते हैं। और ये कार्ड जो है वो यही बता रहा है कि आप और आपके लव्ड वंस जो हैं वो सेफ हैं, मीन्स आपका रिकन्सिलेशन होने वाला है, आपका कमिटमेंट होने वाला है। और दूसरा जो कार्ड है it's time to release negativity. मैंने आपको पहले ही कार्ड में बोला था फाइव ऑफ कप्स का कार्ड कि आपको नेगेटिविटी को रिलीज़ करना है। फुल मून इन स्कॉर्पियो, आप या आपके पार्टनर स्कॉर्पियो भी हो सकते हैं। और ये कार्ड जो वो ये बताता है कि आपको अपनी नेगेटिविटी को रिलीज़ करना है, जो भी बैड एक्सपीरियंस है उसको भूलना है और भूल कर आगे बढ़ना है, एक नई शुरुआत करनी है। तो ये थी रीडिंग जिन्होंने भी पाइल नंबर वन चूज़ की थी। अब देखते हैं जिन्होंने भी पाइल नंबर टू चूज़ की थी उनके कार्ड क्या कह रहे हैं, उनकी रीडिंग क्या बता रही है। तो जिन्होंने भी पाइल नंबर टू चूज़ की थी, ट्रिपल टू है यहाँ पर।
पहला कार्ड जो है द फूल का कार्ड है, सेकंड जो है वो थ्री ऑफ सोर्ड्स है, थर्ड जो है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है, द एम्परर है, क्वीन ऑफ सोर्ड्स है एंड द हीरोफेंट है। तो आप या आपके पार्टनर एक्वेरियस हो सकते हैं, एरीज हो सकते हैं या टॉरस हो सकते हैं। जिन्होंने भी ये पाइल चूज़ की है वो या तो एक्वेरियस हो सकते हैं, एरीज हो सकते हैं या टॉरस हो सकते हैं, आप या आपके पार्टनर। और यहाँ पर मुझे ये दिखाई दे रहा है जिन्होंने भी पाइल नंबर टू चूज़ की है, हो सकता है यहाँ पर उनका ब्रेकअप हुआ हो, ये लोग सेपरेशन मोड में हो और थर्ड पार्टी कोई सिचुएशन बन रही हो। यहाँ पर आप या आपके पार्टनर मैरिड हो सकते हैं, सिंगल भी हो सकते हैं। यहाँ पर द फूल का कार्ड है, मीन्स हो सकता है कि आपका ब्रेकअप चल रहा हो, एक दूसरे को आपने ब्लॉक कर रखा हो, बात नहीं हो रही हो। तो यहाँ पर ये जो कार्ड है वो यही बता रहे हैं कि इस कनेक्शन में फिर से एक नई शुरुआत हो सकती है, लेकिन आपको फ्लो में जाना है, आपको ज़्यादा किसी चीज़ पर इस कनेक्शन को लेकर ज़्यादा फोकस नहीं करना है, आपको सिर्फ जो कुछ चल रहा है उसको फ्लो में जाने दीजिए। और ये कनेक्शन जो है उन लोगों का है। यहाँ पर दो क्वीन आई है, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स। तो यहाँ पर दो क्वीन आई हैं, पहली जो है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है और क्वीन ऑफ सोर्ड्स है। यहाँ पर दो क्वींस आई हैं, मीन्स इस कनेक्शन में राइवल राइवलरी चल रही है, मीन्स आप या आपके पार्टनर के बीच में कोई झगड़ा चल रहा है, कोई विवाद चल रहा है किसी चीज़ को लेकर। और यहाँ पर दो क्वीन आई हैं, मीन्स यहाँ पर ये क्वीन ऑफ वॉन्ड्स आप दिख रही हैं और ये थर्ड पार्टी मुझे दिख रही है क्वीन ऑफ सोर्ड्स। और ये जो वुमेन है वो विडो है और आप या आपके पार्टनर में हो सकता है एज डिफरेंस हो। और ये जो मुझे रीडिंग है वो मैरिड लोगों के लिए दिख रही है, हीरोफेंट का कार्ड आया है इसलिए। और हो सकता है इस कनेक्शन में नई कोई शुरुआत हो सकती है, हो सकता है कि आपके लाइफ में कोई थर्ड पार्टी हो, आपके पार्टनर की लाइफ में कोई अदर पर्सन हो। क्वीन आई है, हो सकता है वो वो जो लेडी हो, वो जो वुमेन हो, वो विडो हो, और जिसके कारण हो सकता है आप और आपके पर्सन की लाइफ में ब्रेकअप हुआ हो, या यहाँ कुछ लोग मुझे मैरिड दिख रहे हैं ज़्यादातर लोग, और हो सकता है आप अपने हस्बैंड से दूर रह रहे हो, सेपरेट सेपरेशन में हो। और यहाँ पर द एम्परर का कार्ड है, कोई फादरली फिगर भी यहाँ पर दिख रहे हैं जो कि इस कनेक्शन में इंटरफेयर कर रहे हैं, मीन्स थर्ड पार्टी यहाँ पर दिख रही है। या तो कुछ लोगों के मुझे लिए ये दिख रहा है कि कोई अनदर वुमेन है, और यहाँ पर मुझे ये जो सिंगल है उनके लिए ये दिख रहा है कि या तो आपके पर्सन की कोई सिस्टर हो सकती हैं जो कि विडो हो, और हो सकता है उनके फादर हो जो कि इस कनेक्शन को लेकर बहुत इंटरफेयर कर रहे हों, और शादी में बहुत ज़्यादा हो सकता है, यूनियन में बहुत ज़्यादा हो सकता है यहाँ पर दिक्कतें आ रही हों। तो ये मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और अगर करियर को लेकर बात करें तो यहाँ पर मुझे ये दिखाई दे रहा है कि जॉब से रिलेटेड हो सकता है, जिन्होंने भी ये पाइल चूज़ की हो उनका जॉब छूटा हो किसी वजह से, या जॉब, जॉब में हो सकता है उनको कोई एनवायरनमेंट अच्छा ना मिला हो, उनके बॉस बहुत कंट्रोलिंग हो जिसके कारण आपने ये जॉब छोड़ दिया हो, तो हो सकता है कि आपको एक नई बिगनिंग जॉब में, करियर में होने वाली है। और यहाँ पर हीरोफेंट का कार्ड है जो कि ये बताता है आपको प्रैक्टिकली लॉजिकली डिसीजन लेना चाहिए, और अगर आप लॉजिकली डिसीजन लेंगे तो हो सकता है कि आप जो भी करियर जॉब चुने वो आपके लिए बहुत ही बेहतर बन जाए। और यहाँ पर मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि जो लोग जिन्होंने गवर्नमेंट जॉब, गवर्नमेंट नौकरी के लिए यदि किसी परीक्षा में बैठे हों तो हो सकता है उनको यहाँ पर अथॉरिटी मिलने वाली हो, उनको गवर्नमेंट जॉब मिलने वाला हो इस Diwali. यहाँ पर मुझे ये दिखाई दे रहा है। और जो लोग बिजनेस करना चाहते हैं उनके लिए एक नई शुरुआत होने वाली है। और यदि कोई जॉब में है तो हो सकता है उनको अथॉरिटी पोजीशन मिलने वाली हो, कोई बड़ा उस, उनका प्रमोशन होने वाला हो। तो यहाँ पर ये थी रीडिंग। और मूनोलॉजी ओरेकल से देखते हैं कि उनके कार्ड क्या हैं। Prosperity lies ahead, new moon in Taurus. देखिए मैंने यहाँ पर बोला था ना हीरोफेंट का कार्ड है, टॉरस का कार्ड है, तो यहाँ पर जो कार्ड है बिल्कुल कनेक्टेड आए हैं। Prosperity lies ahead, new moon in Taurus means आपकी आगे लाइफ में प्रॉस्पेरिटी आने वाली है। यदि आपको कनेक्शन को देखा जाए तो हो सकता है कि आपका कनेक्शन जो है वो फिर से वापस होने वाला हो, जिनसे भी आपका सेपरेशन मोड चल रहा था। और यदि जिनकी जॉब छूटी है उनके लिए बहुत अच्छे अच्छे ऑफ़र आने वाले हैं जॉब से रिलेटेड। और मैंने ये जो है रैंडमली कार्ड्स निकाले थे, लेकिन बिल्कुल राइडर वेट से मैच होते हुए आए हैं। What a coincidence, I am amazing, I am surprised. और नेक्स्ट जो कार्ड है Conclusion are within reach, full moon eclipse. तो यहाँ पर कंक्लूजन मीन्स कंक्लूजन होने वाला है। जो कुछ भी आप लोग चाहते हैं, जो कुछ भी, अ, निर्णय डिसीजन लेना चाहते हैं वो आपके फेवर में होने वाला है। तो ये और जो लोग हो सकता है डिप्रेशन में, परेशानी में चल रहे हो, हो स-, हो सकता है उनके लिए हीलिंग होने वाली है। उनको किसी चीज़ें से, उनकी परेशानियों से हो सकता है उनको छुटकारा मिलने वाला हो। तो वेरी पॉजिटिव कार्ड्स, और ये दिवाली आपके लिए बहुत ही, अ, बहुत ही बढ़िया रहे। आप जो कुछ चाहते हैं वो सब आपको मिले और ये दिवाली आपके लिए प्रॉस्पेरिटी लाए, अबंडेंस लाए, हैप्पीनेस लाए, जॉयज लाए। Happy Diwali to you. अब नेक्स्ट जिन्होंने पाइल नंबर थ्री चूज़ की है, देखते हैं कि उनकी रीडिंग्स क्या कह रही हैं। तो जिन्होंने भी पाइल नंबर थ्री चूज़ की है, ट्रिपल थ्री है यहाँ पर, देखते हैं कि उनकी रीडिंग क्या कह रही है। तो पहला कार्ड जो है वो टॉवर का कार्ड है, दूसरा कार्ड जो है वो सेवन ऑफ कप्स है, तीसरा जो है एट ऑफ वॉन्ड्स है, पेज ऑफ सोर्ड्स है, थ्री ऑफ कप्स है एंड सिक्स ऑफ कप्स है। यहाँ पर मुझे वाटर एलिमेंट बहुत दिखाई दे रहा है। आप या आपके पार्टनर कैंसर हो सकते हैं, स्कॉर्पियो हो सकते हैं एंड पाइसेस हो सकते हैं और एरीज भी हो सकते हैं आप या आपके partner. Aries, Cancer, Scorpio and Pisces, जिन्होंने भी ये पाइल चूज़ की है, आप या आपके पार्टनर हो सकते हैं। और ट्रिपल थ्री का, उम, ऑप्शन है, ये ट्रिपल थ्री है। और मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर और आप में हो सकता है अचानक ब्रेकअप हुआ हो, अचानक कुछ ऐसा हुआ हो कि जिसका आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हो। और हो सकता है आपके पार्टनर के पास बहुत सारी चॉइसेस हों जिसके कारण उन्होंने एक अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ आपको दी हो, जिसके कारण ये जो है कनेक्शन जो है वो छूट गया या ब्रेकअप हो गया आप इस कनेक्शन में। आप कुछ लोग यहाँ पर मैरिड भी हो सकते हैं, सिंगल भी हो सकते हैं। और यहाँ पर मुझे यही दिखाई दे रहा है कि हो सकता है आपके पार्टनर की लाइफ में बहुत सारे ऑप्शन हो। जो लोग सिंगल हैं उनके लिए बोल रही हूँ, जिसके कारण हो सकता है उनको कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन क्रिएट हो गई हो, जिसके कारण अचानक से उनको, उन्होंने आपसे को ब्लॉक कर दिया, आपसे बातचीत करना बंद कर दी। और हो सकता है आप बहुत शॉक्ड हो गए हों। टॉवर का कार्ड है, मीन्स आपको अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि सामने वाला ऐसा डिसीज़न ले सकता है। और यहाँ पर कुछ लोगों के लिए मुझे ये दिख रहा है कि आप किसी कनेक्शन में हो, आप किसी रिलेशनशिप में हो और अचानक आपके पार्टनर ने आपको आकर बताया हो कि नहीं, उनकी लाइफ में कोई और भी है, तो जिसके कारण ये ब्रेकअप हो गया। टॉवर का कार्ड इसीलिए आया है कि अचानक से एक शॉकिंग न्यूज़ मिलना। और तो जिन लोगों ने भी ये पाइल चूज़ की हो सकता है वो सेपरेशन मोड में चल रहे हो, आप और आपके पार्टनर में बातचीत बिल्कुल बंद हो गई हो और आपने ये सोचा हो कि अब तो बिल्कुल ब्रेकअप हो गया हो, लेकिन ये Diwali जो है वो आपके लिए गुड न्यूज़ लेकर आने वाली है। एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये यहाँ पर ये भी दिख रहा है मुझे, जिन्होंने भी पाइल नंबर थ्री चूज़ की है, हो सकता है ये लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन में हो, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो। तो यहाँ पर मुझे ये दिखाई दे रहा है कि हो सकता है कोई गुड न्यूज़ आने वाली है आपके लिए, जल्द ही जल्दी कोई एक्शन होने वाला है और कोई एक्शन हो, होने वाला है। हो सकता है ये जो है आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते, ऐसा कुछ डिसीजन होने वाला हो, ऐसी कोई न्यूज़ मिलने वाली हो, क्योंकि जो कुछ अभी तक आपके साथ हुआ वो भी एकदम अचानक हुआ, आप शॉक्ड थे। अब हो सकता है अचानक से कोई न्यूज़ आने वाली हो आपके कनेक्शन को लेकर। और यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है जो कि ये बताता है सेलिब्रेशन का कार्ड है, और सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है जो कि रिकन्सिलेशन बताता है। हो सकता है आपका रिकन्सिलेशन इस Diwali होने वाला है। और सेलिब्रेशन का भी कार्ड है, सक्सेस का भी कार्ड है। और जो लोग मैरिड हैं और जिनका, जिनको हो सकता है कि, और कुछ लोग यहाँ पर मुझे ये भी दिखाई दे रहे हैं मैरिड हैं और हो सकता है उनका मिसकैरेज हुआ हो, जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा डिस्टरबेंस क्रिएट हो गया हो और हो सकता है वो निराश हो गए हो, तो उनको लेकर भी यहाँ पर बहुत जल्द एक गुड न्यूज़ आने वाली है। और ये, ये कार्ड जो है वो फर्टिलिटी का भी कार्ड है, जो गुड न्यूज़ लेकर आएगा। जो मैरिड, अ, फीमेल कपल्स हैं उनकी लाइफ में हो सकता है उनके घर में कोई खुशियाँ आने वाली हो, कोई नन्ना मुन्ना मेहमान आने वाला हो। और जो लोग मैरिड हैं उनका भी रिकन्सिलेशन होने वाला हो। और जिन्हों, जो लोग जॉब में हो, करियर में हो, हो सकता है अचानक से उनको जॉब छोड़नी पड़ी हो, कुछ ऐसा एनवायरनमेंट वर्क प्लेस पे क्रिएट हुआ हो, या हो सकता है आपको अचानक आपके बॉस ने कहा हो कि नहीं, you can leave the job, अचानक से इस, इस तरह की कोई न्यूज़ मिली हो, तो उनके लिए भी ये Diwali बहुत ही बढ़िया जाने वाली है। और यहाँ पर उनको हो सकता है उन्होंने अगर किसी जॉब से रिलेटेड अप्लाई किया हो तो बहुत सारे ईमेल्स आने वाले हैं, बहुत सारे ऑफ़र आने वाले हैं। बट आपको ये देखना है कि आप उसमें किस ऑफ़र को आपको प्रायोरिटी देने, देनी है। और पेज ऑफ कप्स का कार्ड है। हो सकता है कि आप थोड़े से अग्रेसिव पर्सन हो और थोड़े से हो सकता है कि यहाँ पर मुझे ये दिखाई दे रहा है कि हो सकता है आप तुरंत हाजिर जवाब हो, मीन्स आप किसी की बात बर्दाश्त ना करते हो, जिसके कारण जिसके कारण हो सकता है आपकी जॉब अचानक से छूट गई हो, है ना, या आपके कनेक्शन में हो सकता है ब्रेकअप हो गया तो गुड न्यूज़ आपके कनेक्शन को लेकर आने वाली है। और जिन्होंने जो जॉब में हो है, करियर में, उनको कोई गुड न्यूज़ मिलने वाली है। सेलिब्रेशन का कार्ड है, सक्सेस का कार्ड है। मीन्स हो सकता है जो जॉब में हो उनको प्रमोशन मिलने वाली हो, और यदि जिन्होंने जॉब छोड़ा है उनको हो सकता है बॉस की तरफ से फिर से ज्वाइन करने के लिए ऑफ़र आ सकता है। और जो लोग कनेक्शन में हैं, हो सकता है जिन्होंने ये पाइल चूज़ की हो वो सोलमेट हो। तो यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि जो कनेक्शन में हो उनका फिर से रिकन्सिलेशन होने वाला है, फिर से हारमोनी होने वाली है। और मूनोलॉजी ओरेकल से मैंने दो कार्ड निकाले हैं। तो फर्स्ट कार्ड है don't let pride get in your way, full moon in Leo. हो सकता है आप या आपके पार्टनर लियो हो सकते हैं, लिब्रा भी हो सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि ये कार्ड लिब्रा और लियो के भी आए हैं। यहाँ पर मुझे फायर एनर्जी भी दिखाई दे रही है, एरीज, लियो एंड सेजिटेरियस भी हो सकते हैं। और don't, don't let pride get in your way means pride को अपनी, अ, रास्ते में ना आने दें। थोड़ा सा हो सकता है थोड़ा सा अपना एटीट्यूड कम करें, अपने आप को थोड़ा सा कूल रखें, रिलैक्स रखें, थोड़ा डाउन टू अर्थ रखें और कोऑपरेट करके चलेंगे तो डेफिनेटली आपको जो है वो सक्सेस मिलेगी। और नेक्स्ट जो कार्ड है, न्यू रोमांटिक साइकिल बिगिंस। हो सकता है moon in new moon in Libra, हो सकता है कि, अ, ये कनेक्शन जो हो फिर से स्टार्ट होने वाला हो, इसलिए new moon romant-, new romantic cycle begins. आपके लिए कोई नई, अम, कनेक्शन, रिलेशनशिप से रिलेटेड कोई नई शुरुआत हो सकती है, क्योंकि रिकन्सिलेशन का कार्ड बताता है कि कोई नई शुरुआत आपकी लाइफ में हो सकती है। तो वेरी पॉजिटिव कार्ड, ये दिवाली आपके लिए बहुत ही बढ़िया जाए जिन्होंने भी पाइल नंबर थ्री चूज़ की है। और कार्ड्स तो मुझे यही बता रहे हैं कि बहुत बढ़िया जाने वाला है। और यहाँ पर अब मैं आपको एक अनाउंसमेंट करने वाली हूँ। हमारे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर हो जाएँगे तो हम पाँच लोगों को अपने सब्सक्राइबर्स में से कुछ पाँच लोगों को शफल करके, उनके नाम निकाल करके शफल करके हम पाँच लोग निकालेंगे और उनको पर्सनल, अ, फ्री रीडिंग का हम, अ, गिव अवे देंगे। और आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, कमेंट करना है, सब्सक्राइब करना है और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करना है, अपने फ्रेंड्स के साथ टैग करना है और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और करवाएं अपने फ्रेंड से। और यदि आपसे कोई पाइल रिजोनेट होती है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताएं कि कौन सी पाइल आपसे रिजोनेट हुई। और आप कोई नए टॉपिक पर यदि कोई वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर सजेस्ट भी कर सकते हैं कि मैम आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए, तो मैं उस टॉपिक पे डेफिनेटली बनाऊंगी। I hope कि दिवाली आपके लिए बहुत ही शुभ हो, मंगलमय हो। Happy Diwali to all and may all your wishes come true in this Diwali. Om Sai Ram.